नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana digital free shiksha के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, HSSC CET रिजल्ट में बदलाव, सीईटी क्वालिफाई अपडेट और ग्रुप डी सीईटी में अचानक यह क्या हो गया, कम नंबर से सीईटी कट ऑफ में भी बदलाव होगा। साथियों, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। अगर आप भी हरियाणा या एचएसएससी की सभी भर्तियों से रिलेटेड जानकारी रेगुलर पाना चाहते हैं तो साथियों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर सबसे पहले ऐसे अपडेट पहुंचाए जाते हैं। तो चलिए साथियों देख लेते हैं क्या बड़ी खबर आई है। ये देख सकते हैं साथियों, हरियाणा ग्रुप सी का सीईटी स्कोर संशोधित होगा, डेढ़ लाख अभ्यर्थियों ने किया अपडेट। यानी कि साथियों तीन लाख सत्तावन हजार युवा सीईटी क्वालिफाई किए हैं, जिसमें से डेढ़ लाख कैंडिडेटों ने अपडेट किया है। अपडेट क्या करना था साथियों, जिन कैंडिडेटों को नंबर विड्रा करने थे उन्होंने नंबर विड्रा किया है, जिनका प्रोविजनल था उन्होंने प्रोविजनल हटवाने के लिए अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है, और साथियों जिन्होंने गलती से जिनको एचएसएससी ने नंबर दे दिए या जिन्होंने गलत ले लिए हैं उनको नंबर विड्रा करने का ऑप्शन दिया गया था। तो ये कुल मिलाकर डेढ़ लाख अभ्यर्थियों ने अपना जो अपडेट किया है, उसके बाद साथियों उनका सीईटी स्कोर भी बदलेगा, वो इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे। उससे पहले ग्रुप डी वाला देख लीजिए। ग्रुप डी के लिए सीईटी आगामी सितंबर अक्टूबर में संभव है। ग्रुप डी के पद अप्रैल में विज्ञापित होंगे, मगर सीईटी आगामी सितंबर अक्टूबर में ही होगा। तो साथियों अब ये पद बताए जा रहे हैं ग्यारह हज़ार सात सौ अठारह। तो साथियों इन पदों की जो संख्या है वो घटती हुई आ रही है। तो हम तो ये सोच रहे हैं अगर एचएसएससी जल्दी से ये पद विज्ञापित नहीं करेगा तो कहीं और पद ना कम हो जाए, इसलिए जल्दी से जल्दी ये एडवर्टाइजमेंट निकाली जाए। एग्जाम आप सितंबर अक्टूबर में ले लेना, लेकिन एडवर्टाइजमेंट अगर आप जल्दी नहीं निकालोगे तो ये पद और कम हो जाएंगे, क्योंकि बाईस हज़ार, फिर अठारह हज़ार, फिर चौदह हज़ार, फिर बारह हज़ार और अब ग्यारह हज़ार सात सौ अठारह, कहीं पाँच सात सौ पद और एडवर्टाइजमेंट आते आते कम ना हो जाए साथियों। ये डिपार्टमेंटों के कारण होता है, डिपार्टमेंट पद वापस ले लेते हैं और बाद में एडवर्टाइजमेंट के लिए दोबारा वो पद काफ़ी समय बाद भेजते हैं साथियों। जैसा कि ग्रुप सी भर्तियों में आपने देखा होगा कि एडवर्टाइजमेंट जारी कर दी गई थी एचएसएससी के द्वारा, उसके बाद नए पद आ गए। अब नए पद आने से साथियों एचएसएससी तीन दिन बाद और एडवर्टाइजमेंट जारी करेगी, इसलिए उन्होंने 16 मार्च को जो आवेदन ऑनलाइन होने थे वो रोककर और पहले एडवर्टाइजमेंट जारी होगी सभी पदों की, और उसके बाद साथियों इनके लिए आवेदन मांगे जाएंगे, क्योंकि अलग-अलग आवेदन कैसे मांगे जाते, तो ये डिपार्टमेंटों के साथियों काम ही ऐसा है। और भी नए पद कुछ आने हैं। अब साथियों सीईटी क्वालिफाई की बात कर लेते हैं। सीईटी क्वालिफाई के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए सीईटी पॉलिसी अनुसार चार गुना को ही बुलाएंगे, यानी कि साथियों फिलहाल बुला आवेदन सभी कर सकेंगे, लेकिन बुलाया चार गुना को ही जाएगा। ये सबसे बड़ा मुद्दा है, कैंडिडेट को यही नहीं पता उसको दूसरा एग्जाम देने का मौका मिलेगा या नहीं। एचएसएससी को सबसे अच्छा प्रोसेस तो वो होगा अगर ये क्वालिफाई कर दिया जाए तो। हम तो साथियों लगातार आवाज़ भी उठाते हैं, काफ़ी साथियों कमेंट आते हैं सर सीईटी क्वालिफाई की आवाज़ उठाओ। क्वालिफाई के ऊपर साथियों बहुत से वीडियो बना दिए हैं और मैं तो जब भी, भी क्वालिफाई का कोई अपडेट आता है तो ये बात ज़रूर रखता हूँ कि सीईटी क्वालिफाई होना चाहिए। और चेयरमैन साहब भी इस बात में पॉजिटिव रिस्पॉन्स देते हैं साथियों, वो भी चाहते हैं सीईटी क्वालिफाई हो जाए, लेकिन जिस कैंडिडेट के हाथ में सीईटी क्वालिफाई करना है वो चाहे तब आपका सीईटी क्वालिफाई हो, यानी कि हरियाणा सरकार या मनोहर लाल खट्टर जी अगर चाहेंगे तब आपका सीईटी क्वालिफाई हो सकता है। तो साथियों डेढ़ लाख अभ्यर्थियों का रिजल्ट में बदलाव आएगा। अब डेढ़ लाख अभ्यर्थियों का जो पोर्टल पर उन्होंने अंक वापस लिया है या क्लेम किया है या कुछ ने दुरुस्त किया है, तो आयोग के अध्यक्ष गोपाल सिंह जी खदरे ने बताया कि जिन अभ्यर्थियों का प्रोविजनल स्कोर दिया गया था उन्हें तो सामाजिक आर्थिक मानदंड के अंक लेने या छोड़ने के लिए पोर्टल पर अपडेट करना ही था। इसके अलावा भी कुछ अभ्यर्थियों ने आवेदन अनुसार जो नंबर मिल गए थे उन्हें उसे दुरुस्त करना था, तो उन्होंने साथियों अपडेट कर दिया गया है डेढ़ लाख अभ्यर्थियों ने। अब इसमें साथियों ज़्यादातर कैंडिडेटों का स्कोर कम होगा, क्योंकि साथियों पचास हज़ार कैंडिडेट या साठ हज़ार कैंडिडेट ऐसे थे जिनके प्रोविजनल लिखा हुआ आया था, तो पचास साठ हज़ार तो प्रोविजनल वाले थे। इनके अलावा लगभग नब्बे हज़ार या लाख कैंडिडेटों ने अपडेट किया है, तो उनमें से साथियों ज़्यादातर ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने गलत नंबर ले लिया, क्योंकि जैसे ही सीईटी का रिजल्ट आया था तो काफ़ी मुद्दा ये उठा था कि कई ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके घर में जॉब है उनको नंबर दे दिए गए हैं, तो उन्होंने नंबर विड्रा भी किए हैं और जिन्होंने नंबर लेने के लिए साथियों आवेदन किया है उन कैंडिडेटों की संख्या है, लेकिन वो काफ़ी कम है जो विड्रा करने वालों की तुलना में। और प्रोविजनल वालों को भी साथियों ज़्यादातर कैंडिडेटों के नंबर कम होने वाले हैं। तो ये आप देखना, जो जिन्होंने जैसा अपडेट किया है उसी अनुसार होगा कार्य तो, लेकिन ज़्यादातर कैंडिडेटों ने नंबर विड्रा करने के लिए लगा दिया है। अब उनका अगर स्कोर कम होगा तो साथियों सीईटी में चार गुना वाली जो कट ऑफ है वो भी कम जाएगी। लेकिन ये जानकारी दोबारा रिजल्ट आएगा, एक दो दिन में आपका जो रिजल्ट है रिवाइज होके आ जाएगा। उसके बाद साथियों कितना स्कोर कम होता है ये अंदाजा आने के बाद और आपका जो कमेंट लिए जाएंगे कि कितने स्कोर आपका कम हुआ है, उसके बाद साथियों नई कट ऑफ का अंदाज़ा लगाया जाएगा और जल्दी ही नई कट ऑफ आपको बता दी जाएगी कि कौन-कौन कैंडिडेट चार गुना में आ सकते हैं संभावित। तो ऐसे साथियों जो भी अपडेट आपको रेगुलर चाहिए वो चैनल के द्वारा आप तक पहुंचाए जाते हैं। आपका जो भी डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अपना महत्वपूर्ण समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।